Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE के अंदर हम डिटेल में स्टडी करेंगे FAMILY PLANNING DEVICES के बारे में। तो हम सीखने वाले हैं कॉन्ट्रासेप्शंस के बारे में, CONTRACEPTIVES के बारे में और FERTILITY CONTROL के बारे में हम सीखेंगे कि जिसको BIRTH CONTROL भी कहा जाता है। तो गर्भ निरोधक तरीकों के बारे में हम जानते हैं ये VIDEO LECTURE के अंदर डिटेल में। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for be in 2.7 lakh family of PharmaRocks. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस कर सकते हैं study material, test series and VIDEO LECTURE PharmaRocks के ऐप ऊपर। तो Android यूजर Android ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं गूगल प्ले स्टोर पर से, iPhone यूजर ऐप स्टोर से। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो सबसे पहले जो कॉन्सेप्ट है वो समझते हैं FAMILY PLANING के बारे में। तो FAMILY PLANNING मतलब कि दो बच्चों के बीच में आपको कितना अंतर रखना है, वो एक यूजुअली हम सिंपल लैंग्वेज में समझे तो FAMILY PLANNING जिसको कहा जाता है। तो family planning allow the people to attain their desire number of children, मतलब कि आपको कितने बच्चे चाहिए या फिर दो बच्चों के बीच में या फिर दो प्रेगनेंसी के बीच में आपको कितना अंतर रखना है, स्पेस रखना है, तो वो कहा जाता है family planning. And it is achieve through the use of contraceptive methods and the treatment of infertility. कि इनफर्टिलिटी की जो, जो ट्रीटमेंट होती है उसको यूज़ करके भी FAMILY PLANNING जो है वो की जाती है कि जिनको प्रेगनेंसी कंसीव करने में प्रॉब्लम हो रहा है इनफर्टिलिटी के कारण, तो वो इनफर्टिलिटी का जो ट्रीटमेंट है उसका इलाज करवा के भी प्रेगनेंसी कंसीव कर सकते हो और उसके बेसिस पे प्रॉपर FAMILY PLANNING वो कर सकते हैं। और जिनको आसानी से नेचुरली प्रेगनेंसी कंसीव हो जाती है वो CONTRACEPTIVES METHODS को यूज़ करके प्रॉपर जो FAMILY PLANNING जो है वो कर सकते हैं, जिसको हम हिंदी में परिवार नियोजन भी कहते हैं। तो परिवार नियोजन का अर्थ है कि परिवार छोटा रहे और बच्चों के बीच में पर्याप्त अंतर हो। कि आप खुद डिसाइड करते हैं कि आपके फैमिली के अंदर कितने बच्चे होने चाहिए और साथों साथ जरूरी है कि दो बच्चों के बीच में कितना अंतर हो, क्योंकि पर्याप्त अंतर रहना जो है वो ज़रूरी है दो बच्चों के बीच में। तो इसी को हम कहते हैं परिवार नियोजन या फिर इंग्लिश में उसको FAMILY PLANNING कहा जाता है। तो इसकी परिभाषा के अनुसार परिवार नियोजन यह निर्धारित करता है कि गर्भ निरोधक तरीकों या फिर विधियों जैसे गर्भ निरोधक तरीकों का उपयोग करके आपके कितने बच्चे होंगे और कितने नहीं होंगे। तो ये एक पूरा कॉन्सेप्ट है FAMILY PLANNING का कि जिसको हम सीखेंगे हम ये VIDEO LECTURE के अंदर कि आपको FAMILY PLANNING करनी है तो किस तरह से उसको कर सकते हैं आप, कौन से अलग-अलग गर्भ निरोधक तरीकों को यूज़ करेंगे जिसको हम कहते हैं CONTRACEPTIVES या फिर CONTRACEPTIONS जिसको कहा जाता है।
तो FAMILY PLANING के कौन से अलग अलग मेथड्स होते हैं? तो सबसे पहले जो है कि लॉन्ग एक्टिंग रिवर्सिबल कॉन्ट्रासेप्शंस कि काफ़ी लंबे समय तक उसकी रह, असर रहती है आपके बॉडी के ऊपर, तो उसको कहा जाता है लॉन्ग एक्टिंग, कि काफ़ी लंबे समय तक ये कॉन्ट्रासेप्शंस या फिर गर्भ निरोधक के तौर पे काम करता है, जैसे कि इम्प्लांट्स यूज़ किए जाते हैं। और दूसरा Intra uterine device, कि IUD के अंदर जो कॉपर टी का जो हम नाम लेते हैं कि जो टी शेप का जो कॉपर टी आता है वो Intra uterine device के अंदर इंक्लूड होता है। और इम्प्लांट्स भी आते हैं कि जो कुछ हार्मोनल्स होते हैं, नॉन हार्मोनल इम्प्लांट्स भी होते हैं कि जो यूज़ किए जाते हैं FAMILY PLANING के अंदर। हार्मोनल कॉन्ट्रासेप्शंस के लिए जो पिल्स आती है। फिर बैरियर मेथड्स के अंदर हम देखिए तो कॉन्डम का एग्जांपल हम ले सकते हैं। फिर इमरजेंसी contraception से FERTILITY awareness जो है, परमानेंट contraception जैसे कि vasectomy एंड tubal ligation या फिर जो ट्यूबेक्टोमी जो हम कहते हैं, तो ये सब अलग अलग FAMILY PLANING या फिर गर्भ निरोधक तरीके हम कह सकते हैं। तो परमानेंट contraception का मतलब ये होता है कि आपकी अब प्रॉपर फैमिली जो है वो हो चुकी है, आपको जितने बच्चे चाहते थे वो भी प्रॉपर जो है आ, हो चुके हैं। तो अब जो है वो आपको आगे आ, कोई प्लान नहीं है बच्चे का, तो परमानेंट कॉन्ट्रासेप्शंस का ऑप्शंस रहता है कि जिसके अंदर vasectomy या फिर ट्यूबेक्टोमी, जिसको आ, हम tubal ligation भी कह सकते हैं, ट्यूबल लाइगेशंस वाली टेक्निक्स। तो ये सब अलग अलग मेथड है FAMILY PLANING के। तो FAMILY PLANING को दूसरे सिंपल वर्ड्स के अंदर BIRTH CONTROL भी कहा जाता है कि प्रेगनेंसी को कंसीव होने से किस तरह से आप रोके या फिर how to prevent the pregnancy. तो प्रेगनेंसी को प्रिवेंट करने के लिए जो मेथड यूज़ किए जाते हैं या फिर कोई ऐसे डिवाइसेस वगैरह यूज़ किए जाते हैं उसको कहा जाता है BIRTH CONTROL या फिर contraception एंड FERTILITY CONTROL. तो इसी को यूज़ करके आप जो है वो अपनी FAMILY PLANING कर सकते हैं या फिर जो हम कहते हैं कि जो परिवार नियोजन आपको करना है तो परिवार नियोजन के लिए जो BIRTH CONTROL के लिए जो अलग अलग तरीके हैं, FERTILITY CONTROL के जो तरीके हैं कि जिसके अंदर कुछ मेथड्स भी है, डिवाइसेस वगैरह है, और आगे जाके कुछ ऐसे सर्जरीज भी होती है कि जो की जाती है परमानेंट BIRTH CONTROL के लिए। तो birth control has been used since ancient time, but effective and safe method of birth control only became available in twentieth century. कि सालों से BIRTH CONTROL के बहुत सारे अलग अलग तरीकों को यूज़ किया जाता है, बट जो सेफ तरीके जो है कि सेफ मेथड जो हम कहते हैं BIRTH CONTROL के, वो ट्वेंटीथ सेंचुरी के अंदर जो है वो अवेलेबल हुए हैं। तो BIRTH CONTROL जो है वो आपको क्या करवाता है तो प्रिवेंट करवाती है प्रेगनेंसी को, कि जो प्रेगनेंसी कंसीव होती है उसको कंसीव होने से रोकता है, जिसको हम कहते हैं prevent the pregnancy. And the use of contraception help you to determine how many children you may want to have as well as timing of your pregnancy, कि दो बच्चों के बीच में कितना अंतर रखना है और आपको कितने चिल्ड्रन चाहिए, कितने बच्चे चाहिए, वो भी आप कॉन्ट्रासेप्शंस को यूज़ करके जो है वो डिसाइड कर सकते हैं, या फिर दो बच्चों के बीच में कितना अंतर रखना है वो भी ये BIRTH CONTROL के जो तरीके हैं वो डिसाइड करते हैं। तो उनके बारे में कुछ भ्रमणाएं भी है कि जिसको मीथ कहा जाता है, कि जो कुछ खोटी बातें हैं और ट्रू जो को कम्प्लीटली सही बात है वो दोनों हम जानते हैं। तो जो मीथ ये है कि lemon and vinegar can use as a hormonal contraception, तो ये एक गलत बात है कि लेमन और vinegar as a hormonal contraceptives के तौर पे यूज़ होते हैं, ऐसा कोई भी साइंटिफिक रीजंस नहीं है। तो ये एक गलत स्टेटमेंट है। दूसरा एक गलत स्टेटमेंट ये है कि natural pregnancy after 45 years is impossible, तो ये भी एक गलत बात है। फिर you can not protect yourself during the menstruation, तो ये भी एक गलत बात है कि you can not protect yourself during menstruation, pregnancy is impossible with interrupted sexual intercourse, कि अच्छे से सेक्सुअल इंटरकोर्स नहीं हुआ तो प्रेगनेंसी इम्पॉसिबल है। तो ये सब जो है वो गलत स्टेटमेंट है। सही जो हम देखिए तो hymen does not protect against the pregnancy, कि जो हाइमेन जो होता है वो आपको प्रेगनेंसी कंसीव करने से जो है वो प्रोटेक्ट, प्रोटेक्ट नहीं करता। मतलब कि जो हाइमेन जो होता है उसको पार कर सकते हैं स्पर्म्स, मतलब कि ये एक ऐसे बैरियर के तौर पे काम नहीं करेगा कि स्पर्म्स हाइमेन के आगे नहीं जा सकते। बट यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो हाइमेन का ये जो लेयर है उसको पार करके ये जो स्पर्म्स आगे यूटेरस तक जा सकते हैं। तो हाइमेन आपको प्रेगनेंसी कंसीव करने से नहीं रोक सकता। सेकंड है कि safe days can be calculate by calendar, कि आपका मेंस्ट्रुअल साइकिल रेगुलर है तो आप कैलेंडर के जो टेक्निक्स होती है उसको यूज़ करके जो है वो सेफ डेज डिसाइड कर सकते हैं। फिर if you miss taking a pill you can get pregnant, कि आप जो कॉन्ट्रासेप्टिव पिल वगैरह यूज़ करते हैं, गर्भ निरोधक गोलियां लेते हैं, तो ये गोलियां लेने का समझो कि मिस हो जाता है, एक या दो डोज उसके मिस हो जाते हैं, तो आप जो है वो प्रेग्नेंट हो सकते हैं। And do not pregnant while you are breast feeding, कि जब ब्रेस्ट फीडिंग का जो पीरियड होता है उस वक्त जो है वो प्रेगनेंसी कंसीव नहीं होती, बिकॉज उस वक्त आपकी बॉडी के अंदर जो प्रोलैक्टिन हार्मोन होता है उसका लेवल काफ़ी ज़्यादा होता है कि जिससे प्रेगनेंसी जो है वो कंसीव नहीं होती। तो ये है कुछ मिथ और true regarding the birth control. अब जानते हैं अलग अलग कॉन्ट्रासेप्टिव के सेप्टिव्स या फिर जो FAMILY PLANNING DEVICES जो है उसके बारे में जानते हैं। तो ये डिवाइसेस क्या करती है, प्रिवेंट करवाती है प्रेगनेंसी की जो स्पर्म और एग्स दोनों का जो मिलन होता है उसको मिलने से रोकता है ये CONTRACEPTIVES. तो सबसे पहले हम देखें तो male condom and female condom दोनों एक सेफ तरीके कहे जाते हैं। फिर पिल्स की जो गर्भ निरोधक गोलियां की जो हम बात करते हैं, हार्मोनल रिंग यूज़ की जाती है, Intra uterine device है, हार्मोनल इंजेक्शंस होते हैं कि जो CONTRACEPTIVES के तौर पे यूज़ किए जाते हैं। सर्जिकल स्टेरिलाइजेशन मतलब कि जो ऑपरेशंस वगैरह करके जो परमानेंट स्टेरिलाइजेशन की जो टेक्निक जो यूज़ की जाती है कि ट्यूबेक्टोमी है, vasectomy है, यूटेरस रिमूवल वाली जो अलग अलग टेक्निक्स होती है, तो वो सर्जिकल स्टेरिलाइजेशन कहा जाता है। इम्प्लांट वगैरह भी यूज़ किए जाते हैं। फिर कोइटस इंटरप्टस कि जिसके अंदर जो पेनिस है उसको विड्रॉल कर दिया जाता है इजेक्यूलेशंस के पहले। फिर कैलेंडर रिदम्स की जो टेक्निक्स होती है, पैच यूज़ किए जाते हैं, डायफ्राम या फिर जो बैरियर्स की जो हम टेक्निक्स कहते हैं, तो ये सब जो है वो CONTRACEPTIVES की अलग अलग डिवाइसेस है। तो अलग अलग CONTRACEPTIVES की हम बात करें तो ओरल CONTRACEPTIVES है, फीमेल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स होती है, male contraceptive and emergency contraceptives होते हैं। तो ये चार मेन डिफरेंट CONTRACEPTIVES हम कह सकते हैं कि जिसको गर्भ निरोधक तरीकों के अंदर हम इंक्लूड करते हैं कि सबसे पहले जो ओरल CONTRACEPTIVES की जिसके अंदर ये मालाडी वगैरह यूज़ किए जाते हैं कि ये हार्मोनल पिल्स रहती है कि जो प्रिवेंट करवाता है प्रेगनेंसी के, कि जिसको हम देखो तो the birth control pill work by stopping sperm from joining with egg which is called a fertilization. कि मेल और फीमेल जो है उसमें से मेल जो है वो स्पर्म देते हैं एंड फीमेल जो है वो एग। तो स्पर्म और एग दोनों के मिलन से जो फर्स्ट सेल तैयार होता है न्यूबॉर्न बेबी के लिए, तो जिस जो वो प्रोसेस को हम फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस कहते हैं। तो फर्टिलाइजेशन को समझो कि प्रिवेंट करवाना है तो उसके लिए ज़रूरी है अलग अलग कॉन्ट्रासेप्शंस को। तो ये प्रिवेंट करवाने के लिए ये हार्मोनल पिल्स वगैरह यूज़ किया जाता है। तो इसके अंदर क्या होता है कि ये मेडिसिन्स जो होती है वो ओवेल्यूशंस जो होता है उसको जो है वो स्टॉप करता है।
तो स्पर्म्स भले प्रेजेंट है वहाँ पे पर ओवेल्यूशंस नहीं होगा तो एग वहाँ पे प्रेजेंट नहीं होगी। तो no ovulations mean there is a no egg hanging around the sperm to fertilize. कि यहाँ पे समझे कि स्पर्म जो है वो प्रेजेंट है बट वहाँ पे एग जो है वो प्रेजेंट नहीं है, बिकॉज ये हार्मोनल जो कॉन्ट्रासेप्टिव पिल होती है वो ओवेल्यूशंस को स्टॉप कर देती है। अब ओवेल्यूशंस की प्रोसेस नहीं होगी तो एग जो है वो रिलीज नहीं होगा, और एग रिलीज नहीं होगा तो भले वहाँ पे स्पर्म्स प्रेजेंट है बट फर्टिलाइजेशंस के लिए एग प्रेजेंट ना होने के कारण प्रेगनेंसी जो है वो कंसीव नहीं होती, और इससे आप जो है वो आसानी से FAMILY PLANING कर सकते हैं। So the pill hormone also thicken the mucus on the cervix, कि सर्विक्स का जो म्यूकस होती है वहाँ पे भी ये हार्मोन्स जो है वो रहते हैं। तो यहाँ पे देखो कौन से मेडिसिन इसके अंदर होते हैं। तो प्रोजेस्टिन और ऑस्ट्रोजन जो हार्मोन है वो यूजुअली ये पिल्स के अंदर रहते हैं, और जिसकी क्वांटिटी आप यहाँ पे देख सकते हैं कि लिवोनॉर्गोस्ट्रेल 0.25 मिलीग्राम है तो इथिनाइल एस्ट्राडायल जो है वो 50 माइक्रोग्राम है। और ये अलग-अलग ब्रांड नेम आप देख सकते हैं कि जो हार्मोनल कॉन्ट्रासेप्टिव कि जिसके अंदर माला डी के अंदर आप देखें तो 21 टैबलेट्स जो है वो हार्मोनल पिल्स रहती है और 7 टैबलेट्स जो रहते हैं फेरस सल्फेट के, कि जो 60 मिलीग्राम का फेरस सल्फेट रहता है और नॉर्गेस्ट्रेल रहता है उसके अंदर 0.3 एम जी की जो प्रोजेस्टिन है और एस्ट्रोजन के तौर पे वहाँ पे प्रेजेंट है 30 माइक्रोग्राम जितना इथिनाइल एस्ट्राडायल। तो ये जो है वो जिसको BIRTH CONTROL पिल या फिर गर्भ निरोधक गोलियां कहा जाता है, और over 100 million womens worldwide are currently using the hormonal contraceptive. तो ये काफ़ी सेफ तरीका है गर्भ निरोधक के लिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं उसका रेपर आप देख सकते हैं। तो BIRTH CONTROL pill were once only package as a 21 days of active hormone pill and 7 days of placebo और फेरस सल्फेट। प्लेसिबो होती है या फिर जिसके अंदर फेरस सल्फेट जो है वो प्रेजेंट होता है। तो यहाँ पे आप देखो कि जैसे ही मेंस्ट्रुअल साइकिल कंप्लीट होता है तो यहाँ से मेडिसिन लेना स्टार्ट करना होता है कि मेंस्ट्रुअल साइकिल जैसा ही आपका कंप्लीट होता है तो यहाँ से आप टैबलेट लेना स्टार्ट करते हैं। तो ये फर्स्ट पिल, फिर ये सेकंड, थर्ड, फोर्थ पिल, ये पांचवे, पांचवा, छः, सेवन, एट, नाइन, फिर यहाँ पे दसवां टैबलेट है, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, फिर यहाँ पे सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस और ये इक्कीस। तो ये ट्वेंटी वन पिल्स जो है वो हो गए आपके हार्मोनल पिल्स की जो ट्वेंटी वन डेज तक आपको लेना है। मेंस्ट्रुअल साइकिल जैसे ही कंप्लीट होता है, फिर जैसे ही ट्वेंटी वन डेज कंप्लीट होते हैं तो नया अब मेंस्ट्रुअल साइकिल आपके पीरियड्स आना स्टार्ट हो गए तो वो सेवन डेज़ या फिर डेज़ के लिए कि जो यूजुअली पाँच से सात दिन तक का जो मेंस्ट्रुअल पीरियड्स का जो टाइम पीरियड होता है तो उस वक्त आपको ये सेवन टैबलेट खानी है। तो ट्वेंटी ये सात टैबलेट आप लिख सकते हैं कि one two three four five six and seven. तो ये हो गए टोटल ट्वेंटी एट टैबलेट की जिनका मेंस्ट्रुअल साइकिल कम्प्लीटली रेगुलर है तो ये ये फीमेल CONTRACEPTIVES जो है वो यूज़ कर सकते हैं। फिर दूसरा जो ऑप्शन है फीमेल CONTRACEPTIVES के अंदर की जिसको हम कहते हैं Intra uterine device के जिसको कॉपर टी भी कहा जाता है, और ये Intra uterine device जो है वो BIRTH CONTROL के लिए यूज़ किया जाता है, और उसकी इफेक्टिवनेस हम देखें तो ज़ीरो पॉइंट से उसका जो फेलियर रेट है वो सिर्फ ज़ीरो पॉइंट सेवन परसेंट जितना है, मतलब कि ninety nine point three percent जितना जो है उसका सक्सेस रेट जो है वो हम कंसीडर कर सकते हैं। तो इस तरह से ये जो कॉपर का ये जो टी है कि जिसको कॉपर टी कहा जाता है इस तरह से, तो ये Intra uterine device कि जिसकी डायमेंशन ये रहते हैं कि 32 मिलीमीटर बाय 1.26 इंच, तो ये जो है वो यूज़ किया जाता है एज अ कॉपर टी कि जो स्पर्म्स जो है उसको डिस्ट्रॉय कर देता है कि जिसके प्रेगनेंसी जो है वो कंसीव नहीं होती। फिर एक ऑप्शन रहता है फीमेल के अंदर, वो है ट्यूबेक्टोमी, कि जो फैलोपियन ट्यूब है उसको कट करके सर्जरी करके जो है वो वहाँ पे कट कर दिया जाता है, या फिर ये ट्यूब को जो है वो ब्लॉक कर देते कि जिससे ये ओवेरीज के अंदर रहे जो एग होते कि ये जो ओवेरीज है वहाँ पे एग प्रेजेंट होते हैं, तो समझो कि ये ट्यूब ही आप यहाँ पे कट कर देते हैं इस तरह से, या फिर उसको ब्लॉक कर देते हैं, तो एक समझो कि इस तरह से आ रहा है तो यहाँ पे आके ये एक जो है वो आगे ट्रैवल नहीं कर पाएगा और यूटेरस तक नहीं पहुँचेगा। अब यूटेरस के अंदर समझो कि एक प्रेजेंट नहीं है तो आगे जो है वो प्रेगनेंसी कंसीव जो है वो नहीं हो पाएगी, तो ये ट्यूबेक्टोमी का ऑप्शन है। फिर मेल CONTRACEPTIVES के अंदर कॉन्डम का ऑप्शन रहता है, spermicide, out course, vasectomy, pull out method की टेक्निक है, एब्सटिनेंस वाली टेक्निक है कि no sexual intercourse, pull out method, ejaculation से पहले ही जो पेनिस रिमूव कर देना, तो ये सब अलग अलग टेक्निक्स रहते हैं मेल CONTRACEPTIVES के अंदर। तो निरोध का जो आपको पता ही होगा खास करके उसको आप यूज़ कर सकते हैं मेल CONTRACEPTIVES के यूज़ पे कि जो मेल फिजियोलॉजी से रिलेटेड जो है वो contraception से, एंड जिसके अंदर जो कॉन्डम आप देख सकते हैं, आउटकोर्स की टेक्निक है एंड vasectomy वगैरह को यूज़ किया जाता है। तो स्पर्मिसाइड को हम समझे तो स्पर्मिसाइड के अंदर क्या होता है कि ऐसा केमिकल रहते हैं कि जो कई बार कॉन्डम के अंदर भी वो यूज़ किए जाते हैं, या फिर वो ऐसे क्रीम्स वगैरह आते हैं कि जो आप अप्लाई कर सकते हैं वजाइना के अंदर before the any sexual activity, कि जो स्पर्म्स को किल करने का काम करेगा स्पर्मिसाइड, कि स्पर्म प्लस साइड ऐसा वर्ड होता है कि साइड समझो के पीछे लगता है तो उसका मतलब होता है किल, मतलब कि ये ऐसे मेडिसिन होते हैं कि जो किल कर देते हैं स्पर्म्स को, कि जो सेक्सुअल इंटरकोर्स से पहले लगाए जाते हैं, या फिर कुछ ऐसे भी कॉन्डम्स वगैरह होते हैं कि जिसके अंदर ये स्पर्मिसाइड ऑलरेडी अंदर की ओर लगाए हुए होते हैं। तो chemicals in the spermicide such as nonoxynol nine and menfegol prevent the sperm from entering into the uterus. You can get spermicide over the counter, और ये cream, gel, foam, film, suppository, tablet वगैरह के फॉर्म में अवेलेबल होते हैं। vasectomy के बारे में समझे तो vasectomy मतलब कि सर्जिकल प्रोसीजर रहती है मेल स्टेरिलाइजेशन के लिए, कि जो पुरुष नसबंदी आपने नाम सुना होगा, तो ये है जिसको मेडिकल टर्म के अंदर vasectomy कहा जाता है। तो ये जो नस होती है कि जो स्पर्म्स को या टेस्टिस के अंदर जो प्रोड्यूस होने वाले जो स्पर्म्स हैं, ये स्पर्म्स को लेकर जाती है और सीमेन के साथ उसको मिक्स कर देती है कि जो सीमेन और स्पर्म दोनों एक दूसरे के साथ जो है वो मिक्सअप होते हैं कि जो इजैक्यूलेशंस के दौरान रिलीज होते हैं। बट जब vasectomy की जाती है किसी भी पुरुष के अंदर तो क्या होता है कि ये जो स्पर्म्स भले ही प्रोड्यूस हो रहे हैं, बट ये जो वास डेफरेंसेस है कि जिसको हम कहते हैं सिंपल लैंग्वेज के अंदर जो आप नस बोलते हैं कि नस बंदी कर देना, तो ये जो नस है उसको यहाँ पे देखो सर्जरी करके कट करके इस तरह से टाई कर दिया गया है। तो भले यहाँ पे स्पर्म्स प्रोड्यूस हो रहे हैं, यहाँ तक आ रहे हैं, बट आगे ये नस के थ्रू आगे सीमेन के साथ मिक्सअप नहीं हो पाएंगे, कि जिससे समझो कि सीमेन सिक्रेशन तो हो रहा है बट उसके अंदर स्पर्म जो है वो प्रेजेंट नहीं होंगे। तो during the procedure the male vasa deferentia are cut and tied and sealed so as to prevent the sperm from entering into the urethra and thereby prevent the fertilization of a female through the sexual intercourse. कि सेक्सुअल इंटरकोर्स होता है, सीमेन भी रिलीज होता है, बट उसके अंदर किसी भी तरह से स्पर्म्स जो है वो प्रेजेंट नहीं होंगे। इमरजेंसी CONTRACEPTIVES भी यूज़ किया जाता है कि जिसके अंदर लीवोनॉर्गोस्ट्रेल 0.5 मिलीग्राम रहता है, तो 0.75 मिलीग्राम वाले समझो कि आपके पास इमरजेंसी CONTRACEPTIVES है तो उसके दो डोज लिए जाते हैं।
इस तरह से रहता है वन ज़ीरो वन, बारह घंटे के टाइम इंटरवल पे लिया जाता है और 1.5 मिलीग्राम वाला है तो सिर्फ एक ही टैबलेट जो है वो ली जाती है, सिंगल डोज लिया जाता है। Seventy two hours of unprotected intercourse. फिर यूलिप्रिस्टॉल 30 मिलीग्राम का भी सिंगल डोज यूज़ किया जाता है within 120 hours of intercourse. और तीसरा ऑप्शन है मिफेप्रिस्टोन 600 मिलीग्राम सिंगल डोज, वो भी 72 आवर्स के अंदर लिया जाता है टू प्रिवेंट द प्रेगनेंसी. तो ये होगा इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्शंस कि जब कोई कॉन्ट्रासेप्शंस का तरीका फेल हुआ है या फिर आपने कोई कॉन्ट्रासेप्शंस यूज़ नहीं किया है और आपको प्रेगनेंसी प्रिवेंट करनी है। तो इंडिया के अंदर उसके अलग अलग ब्रांड्स है जैसे कि आई पिल यूज़ की जाती है, unwanted seventy two, C L R seventy two, no will pill, Preventol जैसे अलग अलग ये इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव्स यूज़ किए जाते हैं। और ये इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्शंस के साथों साथ कई बार पीसीओडी या फिर पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम, एस्ट्रोजन काफ़ी कम है, unprotected sexual intercourse, endometriosis, extremely period pain वगैरह के इलाज में भी यूज़ की जाती है। तो अब समझते हैं ये लेक्चर का पूरा कंक्लूजन कि सबसे बेस्ट तरीका कौन सा है कि जो काफ़ी अच्छा रिजल्ट देता है ये गर्भ निरोधक के अंदर। तो ये यहाँ पे आप चार्ट देखो और ये जो डेटा है as per the American Congress of Obstetrician and gynaecologist के तौर के जिनके रिसर्च रिसर्च के अकॉर्डिंग टू ये डेटा है कि जो इम्प्लांट्स होते हैं sterilization and IUD intrauterine device से जो 99% या फिर 99.95 या फिर 99.2 टू 99.8% जितना आपको इफेक्टिवनेस मिलता है। मतलब कि सिर्फ 1% या फिर उससे भी काफ़ी कम जो चांसेस है प्रेगनेंसी कंसीव होने के कि अगर आप ये तीन तरीके यूज़ करते हैं, इम्प्लांट वाला, स्टेरिलाइजेशन मतलब कि यूटेरस वगैरह रिमूव करवाना, vasectomy या फिर ट्यूबेक्टोमी, tubal ligation जैसी टेक्निक, फिर इंजेक्शन वाला आप यूज़ करते हैं कॉन्ट्रासेप्टिव इंजेक्शन, तो उसका इफेक्टिवनेस रहता है 94%, पील वगैरह का 91% रहता है, पैच यूज़ कर दे तो 91, जो वजाइनल हार्मोनल रिंग्स आती है उसका भी 91% जितना इफेक्टिवनेस है। डायफ्राम कि ये जो कैप वगैरह होती है कि जो सर्विक्स के आसपास यूज़ की जाती है, सर्विक्स से आगे स्पर्म्स को जाने से रोकता है, तो ये 88% जितना इफेक्टिवनेस है। मेल कॉन्डम का हम देखें तो 82%, फीमेल कॉन्डम में 79।
विड्रॉवल टेक्निक जो है कि इजैकुलेशन से पहले ही जो है पेनिस जो है वो रिमूव कर दिया जाता है कि जिसको कोइटस इंटरप्टस कहा जाता है, तो वो 78 percent, cervical cap 77 to 83 percent, sponge technique 76 to 88, fertility awareness based method जो होती है वो 76 परसेंट की जो कैलेंडर रिदम मेथड के अंदर हम इंक्लूड कर सकते हैं, और स्पर्मिसाइड जो है वो उसकी इफेक्टिवनेस है 72 परसेंट। तो ये रहती है अलग अलग effectiveness of a various method of a contraception. तो ये था हमारा special lecture about the family planning. PharmaRocks के लेक्चर नोट्स आप PHARMAROCKS के मोबाइल एप्लीकेशंस पे एक्सेस कर सकते हैं। व्हाट्सएप ग्रुप के लिए ये वाला नए नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you for watching. Join कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप, एक्सेस कर सकते हैं study material, test series, video lecture PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। Android user Android app download कर सकते हैं, iPhone यूजर ऐप स्टोर से। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। Good luck and all the best.